अखिल भारतीय अयुर्विज्ञान संस्थान यानी एम्स भोपाल चिकित्सा सुविधा के क्षेत्र में लगातार विस्तार कर रहा है। कैंसर और बोन मैरो ट्रांसप्लांट के साथ ही अंग प्रत्यारोपण में भी भोपाल एम्स ने उल्लेखनीय सफलता हासिल की है। एम्स भोपाल में विभिन्न विषयों में शोध के साथ ही आयुष के साथ ही भारतीय चिकित्सा पद्धति पर भी विशेष चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। यह कहना है एम्स भोपाल के निदेशक प्रोफेसर डॉक्टर अजय सिंह का, जिनसे विशेष बात की हमारे संवाददाता अजीत द्विवेदी ने।
भोपाल एम्स लगातार नई उपलब्धियाँ हासिल कर रहा है और अंग प्रत्यारोपण को लेकर भोपाल एम्स ने बहुत ही बड़ी उपलब्धि हासिल की है। हमारे साथ बात करने के लिए प्रोफेसर डॉक्टर अजय सिंह हैं, जो कि निदेशक एम्स हैं। सर, एम्स लगातार तमाम क्षेत्रों में काम कर रहा है, नई नई उपलब्धियाँ हासिल हो रही है। अंग प्रत्यारोपण को लेकर क्या उपलब्धि वर्तमान में हासिल की है और किस तरीके से ये आम लोगों के लिए फायदेमंद है, खासतौर पर मध्य प्रदेश में जो लोग रहते हैं उनके लिए?
जी, आ, मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी है कि आ, पहला आ, जो किडनी ट्रांसप्लांट है वो सक्सेसफुली एम्स भोपाल ने किया है और मरीज़ जो कि 32 साल का मरीज़ था, उसको तीन साल से किडनी उसकी फेल हो रही थी, जिसकी वजह से उसका जीवन यापन बहुत ख़राब हो पा रहा था। तो उसके फादर अपने किडनी को देना चाहते थे और लेकिन उसकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी, तो एम्स भोपाल ने पहला उस मरीज़ को चुना जिसमें उसके फादर जो कि 59 इयर्स के हैं, उन्होंने अपनी किडनी को, एक किडनी को अपने बच्चे को दिया। 22 जनवरी को ये मरीज़ का ऑपरेशन हुआ और आज 31 को मरीज़ पूर्णतः ठीक होके, ना सिर्फ मरीज़ बल्कि जिस उनके फादर जिन्होंने अपनी किडनी दी है वो भी ठीक होके आज डिस्चार्ज हो गए हैं। और क्योंकि ये मरीज़ हम लोगों ने आयुष्मान के रूप में किया था, तो मरीज़ को एक भी पैसे का इसमें कुछ भी योगदान नहीं देना पड़ा। और यदि ये मरीज़ कहीं प्राइवेट में कराता तो लगभग छः सात लाख रुपया का खर्चा होता, और यदि आयुष्मान बेनिफिट नहीं मिलता उसको तो भी कम से कम इस अस्पताल में ढाई से तीन लाख रुपया का खर्चा लग सकता था।
तो कुल मिला के कह सकते हैं कि निःशुल्क पूरा ये ऑपरेशन हुआ है और आयुष्मान योजना के माध्यम से निःशुल्क ये पूरा हो, हो पाया है। सर, अगर बोन मैरो ट्रांसप्लांट की बात करें, वो भी एम्स कर रहा है, उसमें भी एम्स में तमाम सुविधाएँ हैं, तो उसको लेकर किस तरीके से यहाँ पर काम चल रहा है? और साथ ही रिसर्च की बात करें, शोध की बात करें, पिछले कुछ समय से काफ़ी शोध के मामले में काफ़ी एम्स ने काम किया है, वो किस तरीके से आप उसमें आगे बढ़ रहे हैं?
जी, आ, मुझे खुशी है कि आ, जो बोन ट्रांसप्लांट जिसकी बात आपने की, ये आज से आ, तीन चार साल पहले आ, एक केस हुआ था, लेकिन इसके बीच में फिर ये होना बंद हो गया था किन्हीं वजहों से। लेकिन अभी हम लोगों ने फिर दोबारा से शुरू किया है और एक लगभग 45 साल का व्यक्ति है जिसको जो कि कैंसर, बोन कैंसर, जो कि ब्लड कैंसर से ग्रसित था, उसका सक्सेसफुली हम लोगों ने ट्रांसप्लांट किया है। इसके साथ ही हम लोग इसी श्रेणी में कुछ बच्चे का भी ट्रांसप्लांट करने की तैयारी कर रहे हैं और जल्द ही 15-20 दिनों में हम लोग उस ट्रांसप्लांट को कर लेंगे, जिसमें उस बच्चे में ये ब्लड जो है वो बनता नहीं था, जिसकी वजह से उसको बहुत सारी बीमारियां रहती थी। जहां तक आपने रिसर्च की बात की तो रिसर्च के लिए मुझे बहुत खुशी है कि आज की तारीख में एम्स भोपाल सभी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जो एजेंसीज़ हैं, जो फंड्स करती हैं, उनके माध्यम से हम लोग वर्ल्ड क्लास रिसर्च कर रहे हैं और ना सिर्फ मेडिकल से संबंधित बल्कि हम लोग जो टेक्निकल इंस्टीट्यूट हैं और मैनेजरियल इंस्टीट्यूट हैं, उनके साथ भी, आईआईएम के साथ और आईआईटी और बाकी जो टेक्निकल इंस्टीट्यूट हैं उनके साथ भी हम लोग कर रहे हैं रिसर्च। और मॉडर्न मेडिसिन और ट्रेडिशनल मेडिसिन मतलब आयुष के बीच में भी कोलैबोरेशन के साथ हम लोग यहाँ पे रिसर्च कर रहे हैं।
सर, अगर बात की जाए जो एम्स है वो कहीं ना कहीं एक उम्मीद की किरण होता है मेडिकल क्षेत्र में उस प्रदेश के लोगों के लिए, और मध्य प्रदेश में दूर दराज से लोग यहाँ इलाज कराने के लिए आते हैं। ऐसी कौन सी सुविधाएं और यहाँ पर आपने विस्तारित की हैं जिनका विस्तार हुआ जो पहले नहीं थी, और आगे फ्यूचर प्लान और क्या है जिससे कि एम्स जो है वो वन स्टॉप सेंटर बन जाए तमाम पूरे प्रदेश वासियों के लिए मेडिकल हेल्थ के लिए?
देखिए, जो अति गंभीर मरीज़ हैं जिनको हम लोग आईसीयू की ज़रूरत होती है, अभी हमारे पास 30 बेड का आईसीयू है। आ, मुझे बताते हुए खुशी है कि उसको हम लोग एक बिल्डिंग बना रहे हैं जो 150 ऐसे बेड के साथ एक आईसीयू बनेगा। तो आप सोच सकते हैं कि 150 बेड में हम कितने ज़्यादा मरीजों के आ, की सेवा कर पाएंगे। इसके अलावा कैंसर से संबंधित जो हमारे मरीज़ हैं उनके लिए एक हमारी ब्रेकीथेरेपी है, जिसमें ब्रेकीथेरेपी का मतलब है कि जहाँ पे कैंसर है वहीं पे पहुँच के दवाई देना, जिससे कि उसके साइड इफ़ेक्ट्स कम हो जाएं। इसके अलावा चाहे वो न्यूरो सर्जरी हो, चाहे वो किसी और प्रकार की सुविधाएं हैं, वो सब हम लोग कर रहे हैं। और अभी कार्डियोलॉजी में हम लोगों ने कैथ लैब जो है वो पूरी तरीके से विकसित होके चलनी शुरू हुई है, जिससे कि एक बहुत दिनों से इस बात का गैप था कि डायलिसिस भी हम लोग अब ज़्यादा संख्या में दे रहे हैं और कैथ लैब भी, मतलब जो हार्ट हार्ट के पेशेंट हैं उनका भी हम लोग भरपूर इलाज कर रहे हैं। इसी के अलावा एक मेडिकल गैस्ट्रोएंटरोलॉजी होती है, जो पेट से संबंधित बीमारियां हैं, जो डिपार्टमेंट बहुत सालों से बंद था, वो भी अब शुरू हो गया है।
सर, अगर आयुष और भारतीय चिकित्सा पद्धति की बात की जाए, उसका लोहा दुनिया ने माना है और लगातार उस पर काम हो रहा है। एम्स में किस तरीके से आयुष और भारतीय चिकित्सा पद्धति पर काम हो रहा है, किस तरीके से उसका लाभ जो है लोगों को देने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, हमारे यहाँ पे आयुष विभाग पूरी तरीके से एस्टेब्लिश विभाग है, जिसमें पाँच मेडिकल ऑफिसर आयुष के डिफरेंट जो विधाओं से के संबंधित हैं वो हैं। और हम लोग एक इंटीग्रेटिव क्लिनिक चलाते हैं, जिसमें एक ही छत के नीचे जो मॉडर्न मेडिसिन के जो स्पेशलिस्ट हैं और जो आयुष के स्पेशलिस्ट हैं एक ही जगह पे बैठते हैं। तो ऐसे मरीजों जिनको दोनों का कंबाइंड ट्रीटमेंट का देके हम लोग ज़्यादा बेहतर इलाज उनको दे पा रहे हैं। और ना सिर्फ हम लोग इलाज दे पा रहे हैं, बल्कि हम लोग उनको जो दवाइयाँ हैं वो अति गुणवत्ता वाली दवाइयों को भी इसी आयुष में ही हम लोगों ने सस्ती दवाएँ हम लोग ने प्रोवाइड करना शुरू किया है। तो हमारे यहाँ का जो आयुष विभाग है वो अब कदम से कदम मिला के मॉडर्न मेडिसिन के साथ काम कर रहा है।
बिल्कुल, तो जो आयुष विभाग है वो भी मॉडर्न मेडिसिन के साथ कदम से कदम मिलाकर काम कर रहा है और भोपाल एम्स जो है उसने पिछले कुछ वर्षों में तमाम क्षेत्रों में बहुत विशेष उपलब्धियाँ हासिल की है। अगर रिसर्च की बात की जाए या ऐसी बीमारियाँ जिनका इलाज नहीं हो पाता था या अंग प्रत्यारोपण की बात की जाए तो उसमें भी जो है भोपाल एम्स लगातार आगे बढ़ रहा है। कैमरामैन विजय शर्मा के साथ अजीत द्विवेदी, डीडी न्यूज, भोपाल।